नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आज की इस वीडियो में। मेरा नाम है कुणाल और आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे मैंने लगभग पचास हज़ार रुपये बचाए मेरे इस क्रेटा के परचेस में। तो बहुत से लोग ये सोच रहे होंगे कि पहले ही क्रेटा को इतनी वेटिंग है, उसमें मैंने ये बेस मॉडल लिया है, इसको तो सबसे ज़्यादा वेटिंग है, और इतनी वेटिंग होने के बाद भी मैंने लगभग पचास हज़ार तक कैसे बचाए हैं। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि मैंने कैसे मेरे परचेस में लगभग पचास हज़ार रुपये बचाए हैं। तो गाड़ी के अंदर चल के बात करते हैं। तो वेटिंग तो भाई मुझे भी बहुत करनी पड़ी है गाड़ी के लिए। तो सबसे पहले मैं आपको ब-, दिखाना चाहूँगा कोटेशन जो मुझे शोरूम की तरफ से मिला था। ये देख सकते हैं आप यहाँ पे Creta diesel E one point five white colour, मतलब ये बेस मॉडल का कोटेशन मिला था मुझे, जिसमें यहाँ पे दिया गया है एक शोरूम प्राइस ten lakh thirty one thousand, जिसके ऊपर, अ, zero point seven five percent T C S लग रहा था तब, अ, seven thousand seven hundred rupees. Insurance मुझे बताया गया था सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ और रजिस्ट्रेशन था, अ, one lakh fifty one thousand nine hundred. और प्लस, अ, मैं दूसरे, अ, डिस्ट्रिक्ट से गाड़ी ले रहा था और पासिंग, अ, मेरे औरंगाबाद डिस्ट्रिक्ट की करवा रहा था, तो उसके लिए C R T M charges बताए थे ढाई हज़ार रुपये। और इसमें, अ, एक्सेसरीज किट, अ, दे रहे थे शोरूम वाले दस हज़ार की, मतलब मैटिंग वगैरह। उसमें एक्सटेंडेड वारंटी यहाँ पे ऑप्शनल लिखा है, पर जब मैं गाड़ी बुक कर रहा था तब उन्होंने मुझे लगभग फोर्स ही किया था कि आपको एक्सटेंडेड वारंटी लेनी ही पड़ेगी गाड़ी के साथ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक्सटेंडेड वारंटी की प्राइस है twelve thousand seven hundred rupees. R S A road side assistance बारह सौ रुपये। और ये एच पी ए, अ, मतलब हाइपोथिकेशन चार्जेस रहते हैं अगर आप गाड़ी फाइनेंस कर रहे हो तो। फास्टैग और नंबर प्लेट, इन तीनों के मिला के इक्कीस सौ रुपये यहाँ पे लिखे हैं। उसके बाद ये कोटिंग वगैरह बोलते हैं, ये भी मुझे लगभग कहा था कि आपको करनी ही पड़ेगी वरना आपको गाड़ी नहीं मिलेगी, तो इसके भी चार्जेस आप देख सकते हैं दस हज़ार सात सौ रुपये। और फ्लोर लेमिनेशन चार हज़ार आठ सौ रुपये। और ये मुझे टोटल कोटेशन दिया था तेरह लाख पाँच हज़ार रुपये का। तो ये आपने कोटेशन देख लिया, चाहिए तो आप, अ, वीडियो को पॉज करके भी पढ़ सकते हैं, तेरह लाख पाँच हज़ार। और अब मैं आपको बताता हूँ कि मैंने इसमें पचास हज़ार कैसे बचाए।
तो सबसे पहले एक चीज़ मैं आप सबसे क्लियर करना चाहता हूँ कि शोरूम से अगर आप कार परचेस कर रहे हैं तो वहाँ पे सिर्फ एक ही चीज़ कंपलसरी है, आपको बस शोरूम में आपका गाड़ी का अमाउंट पे करना है। मतलब जो आपकी एक शोरूम प्राइस है कार की, जैसे कि मेरे केस में यहाँ पे था दस लाख इकतीस हजार चार सौ, बस यही अमाउंट आपकी मैंडेटरी है, शोरूम में पे करना है आपको ये। बाद में ये जो टीसीएस है ये ये भी मतलब शोरूम में ही करना है आपको, मतलब कार के वैल्यू में ही आ जाता है, ये ऐड करवा के देते हैं। पर रही बात इंश्योरेंस की, तो इंश्योरेंस आप बाहर से खुद भी निकाल सकते हैं, जो कि आपको सस्ता पड़ेगा। रही बात रजिस्ट्रेशन की, तो रजिस्ट्रेशन भी आप आपकी कार का खुद ही कर सकते हैं, जो कि आपको थोड़ा लेंदी प्रोसेस रहेगा, इसलिए बहुत से लोग दिमाग नहीं लगाते इस चीज़ में और शोरूम से ही करवा लेते हैं रजिस्ट्रेशन। रही बात इसेंशियल एक्सेसरीज की, तो एक्सेसरीज आपको क्या लेनी है क्या नहीं वो आप खुद डिसाइड कीजिए। ये पैक पैकेज मत लीजिए, पैक में दस हज़ार में कुछ भी फालतू की चीज़ चिपका देते हैं, आपकी जो कुछ यूज़ की भी नहीं होती है, पेन दे देंगे, गणपति जी की मूर्ति दे देंगे। तो समझदार बनिए और अपने हिसाब से खुद एक्सेसरीज लीजिए। उसके बाद आते हैं एक्सटेंडेड वारंटी। तो ये मैं स्पेशली क्रेटा ओनर्स के लिए वीडियो बना रहा हूँ। तो इसमें भी लोग बहुत बेवकूफ़ बनाते हैं कि कहते हैं दो साल की वारंटी है आपकी कार की, एक्सटेंडेड वारंटी में तीन साल की हो जाएगी, या तीन साल की आपकी वारंटी है और चार साल की हो जाएगी। तो भाई जो ब्रोशर आता है क्रेटा का, Hyundai ने साफ साफ वहाँ पे लिखा है, वहाँ पे आपको वन, वंडर वारंटी प्लान्स मिल रहे हैं। तो इस प्लान में आप तीन साल अनलिमिटेड किलोमीटर, चार साल सिक्सटी थाउजेंड किलोमीटर और पाँच साल पचास हजार किलोमीटर, ऐसे आप तीन प्लान आपको मिलते हैं। तो उसमें से आप कोई भी एक ले सकते हैं। तो आपके रन रनिंग के हिसाब से, आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप कोई भी प्लान लीजिए, एक्सटेंडेड वारंटी की भी कोई ज़रूरत नहीं है। आर एस ए आर एस ए मैं कहूँगा कि ले लीजिए, ये मतलब तीन साल के लिए फ्री रहता है, पर उनसे उसका सर्टिफिकेट लीजिए। तीन साल का फ्री रहता है, ये चौथे साल का बारह सौ रुपये मैंने पे किया है, जो कि एक साल मुझे एक्स्ट्रा मिला। एच पी ए जैसे कि मैंने पहले ही बताया कि अगर आप गाड़ी फाइनेंस कर रहे हैं तो आपको हाइपोथिकेशन चार्जेस लगेंगे, तो इसमें से ये इक्कीस सौ रुपये में से डेढ़ हज़ार रुपये एच पी ए के माइनस हो जाते हैं। उसके बाद आती है बारी फास्टैग की, तो फास्टैग भी आप आपका खुद से ऑर्डर कर सकते हैं और आपको हार्डली दो सौ रुपये लगेंगे उसके लिए, और बाद में रिचार्ज का पैसा जो कुछ भी रहेगा। और कुछ कुछ जगह पे तो मतलब टोल प्लाजा के सामने ही लोग बैठे रहते हैं तो वो तो फ्री में करवा के देते हैं, बस आपको रिचार्ज के पैसे देने पड़ेंगे। नंबर प्लेट के भी मेरे हिसाब से तो नहीं लेने चाहिए, पर कुछ कुछ शोरूम वाले सात सौ, आठ सौ रुपये चार्ज करते हैं, जो हाई सिक्योरिटी नंबर प्लेट जो मैंडेटरी है अभी फिलहाल उसके। उसके बाद आते हैं पेंट प्रोटेक्शन, मतलब ये कोटिंग का है। तो मैं कहता हूँ भाई यहाँ पे थ्री एम दिया है, थ्री एम एक बहुत बड़ा ब्रांड है, और वहाँ पे आप जाके अगर देखोगे तो जो कम से कम सिरेमिक कोटिंग रहती है वो पंद्रह से बीस हजार रुपए लेते हैं। तो ये इतने सारे कोटिंग कहाँ से करके दे रहे हैं भाई दस हजार सात सौ रुपए में? ये बात अगर किसी को पल्ले पड़ रही हो तो मुझे भी बताइए यार। ये आ, कोटिंग के नाम पे सीधा सीधा वैक्स पॉलिश लगा के आपकी गाड़ी पॉलिश करके देंगे दो से तीन बार, और जिसके वो आपसे लगभग लगभग दस हजार रुपए एक्स्ट्रा ले लेंगे भाई। ये भी कोई काम की चीज़ नहीं। फ्लोर लैमिनेशन, फ्लोर लैमिनेशन की तो मैं बात कहूँगा चार हज़ार आठ सौ, और मैं लगभग दो से तीन शोरूम में देख के आया, फ्लोर लैमिनेशन की क्वालिटी बहुत ही ख़राब है। शोरूम में आप आफ्टर मार्केट कराएंगे दो से तीन हज़ार में आपको अच्छे क्वालिटी का फ्लोर लैमिनेशन हो जाएगा। और अब मैं बताता हूँ, मेन मुद्दे पे आता हूँ। तो ये आपने देख लिया तेरह लाख पाँच हज़ार, ये रहा मेरा फाइनल परचेसिंग का कोटेशन। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे एक शोरूम प्राइस बढ़ चुकी है। मतलब जब मैंने ये कार बुक की थी तब आप देख सकते हैं दस लाख इकतीस हजार थी। जब मुझे डिलीवरी मिली तब कार की प्राइस हो गई दस लाख इक्यावन हजार, और टीसीएस भी zero point seven five percent से बढ़ के वन परसेंट हो गया। फिर भी मेरी जो ग्रैंड टोटल आई है वो आप देख सकते हैं twelve lakh ninety nine thousand. इसमें इसेंशियल एक्सेसरीज किट में आप देख सकते हैं थर्टी नाइन थाउजेंड, यहाँ पे था टेन नाइन टेन थाउजेंड। तो इसेंशियल एक्सेसरीज में मैंने वो पैकेज ना लेते हुए मैंने एलॉय व्हील्स लिए, एलॉय व्हील्स, पार्सल ट्रे और थोड़ा सा क्रोम का वर्क किया। तो फिर भी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मुझे कितने ज़्यादा पैसे मैंने बचाए हैं। तो ये पैसे मैंने कैसे बचाए, एक तो मैंने जो अननेसेसरी चीज़ें हैं वो बिल्कुल भी नहीं ली, और उसके बाद ये जो एलॉय व्हील्स है इसमें भी मैंने डिस्काउंट मांगा। आप देख सकते हैं एलॉय व्हील्स, तो यहाँ पे यहाँ देख सकते हैं आप एडिशनल डिस्काउंट अठारह सौ रुपये। मुझे लगभग पाँच से दस परसेंट का डिस्काउंट मिला है एलॉय व्हील्स में, और बाकी जितनी भी एक्सेसरीज है उसके ऊपर पाँच परसेंट का मुझे डिस्काउंट मिला है, जो कि मैंने Hyundai mobility app करके एक ऐप है वो यूज़ किया और जिससे मुझे ये डिस्काउंट मिला है। अब उसके बाद मैं आपको दिखाना चाहूँगा यहाँ पे इंश्योरेंस सिक्सटी थाउजेंड का यहाँ पे इंश्योरेंस बताया था, और यहाँ पे एक्चुअल में मुझे कितने में मिला इंश्योरेंस, थर्टी एट नाइन हंड्रेड में। तो इसका भी सीक्रेट मैं आपको बताता हूँ। तो ये है मेरा नो क्लेम बोनस सर्टिफिकेट। यहाँ पे आप देख सकते हैं नो क्लेम बोनस हाईलाइट किया है फिफ्टी परसेंट। तो यार मतलब अगर आपके पास पहली कोई गाड़ी हो और वो आपके ही नाम पे हो, तो आप अगर इंश्योरेंस क्लेम नहीं लेते कुछ सालों तक, तो आपके नाम पे नो क्लेम बोनस ऐड होते रहेगा हर साल का टेन परसेंट ऐसा। तो मेरे पास आठ साल वैगनआर थी, तो मैंने आठ साल में एक बार भी बोनस क्लेम नहीं लिया है, तो जिससे मेरा बोनस चल रहा था फिफ्टी परसेंट। तो मेरी जो नई न्यू कार की परचेसिंग थी मैं उसी नाम से ले रहा था, मतलब मेरे पिताजी के नाम पे गाड़ी थी तो मैं उन्हीं के नाम पे ये गाड़ी ले रहा था। तो ऐसे वक्त पे हम वो no claim bonus new car पे ट्रांसफर कर सकते हैं। तो जिससे क्या होता है कि आपका जो कॉम्प्रिहेंसिव इंश्योरेंस रहता है तो उसमें उसके प्रीमियम में आपको जितना परसेंट आपका नो क्लेम बोनस चल रहा होगा वो आपको टोटली मतलब डिस्काउंट मिल जाता है। तो यहाँ पे ये केस में मेरा फिफ्टी परसेंट चल रहा था, तो मुझे यहाँ पे आपने देखा लगभग लगभग बाईस हजार रुपये कम लगे हैं। तो ऐसे ही कुछ ट्रिक्स रहते हैं जो कि कोई बताता नहीं है। और गाड़ी पे चाहे कितनी भी वेटिंग हो, कुछ भी हो, आप डिस्काउंट मांग सकते हैं और आपके पैसे बचा सकते हैं। तो ऐसे ही कुछ और न्यू न्यू वीडियोस देखने के लिए चैनल के साथ जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर ये वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you friends, bye bye.